हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester organic chemistry और उसमें हमने स्टार्ट की थी यूनिट नंबर 4। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था ऑक्साजोल एंड थायाजोल के synthesis, reaction, medicinal use. Okay, आज के इस लेक्चर में अपन एक सिंगल कंपाउंड को स्टडी करने वाले हैं जिसका नाम है pyridine. Pyridine में ऐसा क्या है कि यहाँ पर हम सिंगल कंपाउंड को स्टडी करेंगे। तो देखो, pyridine आपके सेमेस्टर एग्जाम के बिहाफ से इम्पोर्टेंट है, साथ में हम इसकी basicity भी पढ़ने वाले हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे pyridine की basicity, pyridine की स्ट्रक्चर, pyridine के बारे में बेसिक बातें, pyridine की मेथड ऑफ प्रिपरेशन, pyridine की केमिकल रिएक्शन और pyridine के डेरिवेटिव एंड मेडिसिनल यूजेस। और साथ में इसी लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं basicity of pyridine, ठीक है, या फिर बोल लो pyridine. तो लेक्चर काफ़ी important है क्योंकि basicity of pyridine भी इसी लेक्चर में कवर होगा।
मतलब पूरा लेक्चर pyridine के ऊपर है। क्यों? क्योंकि pyridine important भी है और लेंथी भी है थोड़ा सा। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना। नेक्स्ट वीडियो से अपन दो दो कंपाउंड कवर करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जैसे quinoline and isoquinoline, acridine and indole. तो ये नेक्स्ट लेक्चर है। आज का लेक्चर है pyridine, तो शुरू करते हैं लेक्चर को।
अगर आपको और वीडियोस देखनी है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स डाउनलोड करने हैं, तो मैंने टेलीग्राम की या फिर वेबसाइट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो देखो, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं pyridine को। सबसे पहले pyridine की स्ट्रक्चर देखो आप, ये होती है pyridine की स्ट्रक्चर। यहाँ पर नाइट्रोजन के ऊपर होते हैं लोन पेयर, ओके, और ये लोन पेयर जो है पार्टिसिपेट नहीं करते रेजोनेंस में, क्योंकि आप देख सकते हो इस तरह से रिंग बनी हुई है, यहाँ नाइट्रोजन है, ठीक है, और अंदर आप देख सकते हो तीन बॉन्ड है, एक, दो एंड तीन, और ये तीनों ही आपस में रेजोनेंस शो कर लेंगे, आपस में ये तीनों ही घूम जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर प्रेजेंट है ना, ये लोन पेयर जो है पार्टिसिपेशन ही नहीं करते रेजोनेंस में, ये लोन पेयर अंदर रेजोनेंस में पार्ट ही नहीं लेते, क्योंकि अंदर तीन बॉन्ड है। और आप जानते हो बेंजीन जब आप बनाते हो इस तरह से नॉर्मल बेंजीन, तो आप उसमें भी तीन बॉन्ड लगाते हो और बोलते हो कि बेंजीन में रेजोनेंस होता है। बिल्कुल, क्योंकि बेंजीन के अंदर जो तीन बॉन्ड है ना, वही अपने आप रेजोनेंस कर लेते हैं। तो आप इस स्ट्रक्चर में देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर भी तीन बॉन्ड है और ये तीनों बॉन्ड जो है आपस में ही रेजोनेंस कर लेते हैं। मतलब यहाँ पर जो नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करते। सबसे पहली बात हमें ये क्लियर हो गई।
दूसरी बात, हमें इस स्ट्रक्चर को देख के क्या पता लग रहा है? हमें ये पता लग रहा है कि ये अनसेचुरेटेड है क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। छः मेंबर की रिंग है, बिल्कुल छः मेंबर की रिंग है। हेटेरोसाइक्लिक है, बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन प्रेजेंट है जो कि हेटेरो एटम है, ठीक है। बाकी सारे कार्बन है, ये देखिए कार्बन कार्बन कार्बन, और यहाँ पर नाइट्रोजन प्रेजेंट है जो कि हेटेरो एटम है। तो ये सिक्स मेंबर की रिंग है, ये हेटेरोसाइक्लिक रिंग है, ये अनसेचुरेटेड है, ठीक है। और यहाँ पे जो नाइट्रोजन है वो हेटेरो एटम है। ये सारी बातें हमें स्ट्रक्चर देख के ही पता लग गई। तो अगर आपको स्ट्रक्चर याद है तो आप कुछ बातें तो ऐसे ही लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखो आपको बता रखा है कि consist of six delocalise pi electron. Six क्यों बोला है यहाँ पर? क्योंकि ये जो बॉन्ड है ना, इसको हम इलेक्ट्रॉन पेयर मान के चलते हैं, तो दो मान के चलते हैं, तो दो चार छः, ओके। तो यहाँ पर ये सेकंड लाइन लिखी हुई है। थर्ड लाइन लिखी हुई है कि ये एरोमेटिक नेचर का है, बिल्कुल है, क्योंकि यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है, यहाँ पे जो सिक्स इलेक्ट्रॉन है उनका डीलोकलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। अगली लाइन है कि ये हकल रूल भी फॉलो करता है क्योंकि ये एरोमेटिक है, बिल्कुल सही बात है। तो हमने स्ट्रक्चर देख के ही काफ़ी सारी बातें बता दी, और आप ये भी बोल सकते हो कि जो यहाँ पर नाइट्रोजन के लोन पेयर है वो पार्टिसिपेट नहीं करते रेजोनेंस में। तो सबसे पहली बात हमने क्या देखा यहाँ पर, हमने देखा कि ये अनसेचुरेटेड स्ट्रक्चर है, सिक्स मेंबर की हेटेरोसाइक्लिक रिंग है, जहाँ पर नाइट्रोजन जो है हेटेरो एटम है। इसमें क्या होता है, डीलोकलाइजेशन होता है पाई इलेक्ट्रॉन का, सिक्स इलेक्ट्रॉन जो है पाई इलेक्ट्रॉन है। उसके बाद ये एरोमेटिक नेचर का होता है क्योंकि यहाँ पर रेजोनेंस है। साथ ही साथ अगर ये एरोमेटिक है तो ये हकल रूल को भी फॉलो करता है, ठीक है। ये सारी बातें हमें स्ट्रक्चर देख के ही पता लग गई pyridine की। नाउ नेक्स्ट चलते हैं, इसमें रेजोनेंस देखते हैं, रेजोनेंस इन pyridine. तो देखो जैसा अभी मैंने बताया कि यहाँ पर जो नाइट्रोजन के लोन पेयर है वो पार्टिसिपेट ही नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने नाइट्रोजन के लोन पेयर से स्टार्ट ही नहीं किया, मैंने बस बना के दिखा रखे हैं और अंदर बॉन्ड शिफ्टिंग स्टार्ट कर दी। एरो से देख सकते हैं आप, ये वाला बॉन्ड यहाँ आ रहा है, ये वाला बॉन्ड यहाँ आ रहा है, तो कुछ इस तरह से बॉन्ड शिफ्टिंग हो गई। अभी भी आप देखिए नाइट्रोजन के लोन पेयर का कोई भी रोल नहीं है। आगे आप देखिए, अब ये बॉन्ड जो है आगे बढ़ने की कोशिश करेगा, तो ये बॉन्ड जो है कुछ इस तरह से बढ़ेगा, ठीक है, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। अब इसी का रिवर्स ये स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखिए, एक बार ध्यान से देखिए आप, ये स्ट्रक्चर देखिए और ये स्ट्रक्चर देखिए, इसमें यहाँ बॉन्ड है तो इसका जस्ट अपोजिट बॉन्ड यहाँ आ गया, इसमें यहाँ बॉन्ड है तो इसका जस्ट अपोजिट बॉन्ड यहाँ आ गया, ठीक है। तो ये रिवर्स स्ट्रक्चर बना देना और बीच में एक ऐसी स्ट्रक्चर बना देना जिसमें दोनों बॉन्ड अलग-अलग तरफ हों। ये मैं आपको याद कराने के लिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है बच्चों को, क्योंकि लोन पेयर जो है पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। अगर लोन पेयर कर रहा होता तो हमने पहले भी रेजोनेंस कराई हुई है, पर ये सीधा सा तरीका है आपको पांचों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर याद रखने का। तो अगर कोई पूछे pyridine में कितनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी तो आपको बोलना है पाँच, और आपको इस वाले कंसेप्ट से बना देनी है।
सबसे पहले आपको नॉर्मल स्ट्रक्चर बनानी है, फिर एक बार घुमा के दिखाना है, फिर ये वाली याद रखनी है और इसकी जस्ट अपोजिट बनानी है और बीच में ये वाली बना देनी है। ठीक है, ये बस एक ट्रिक है ताकि आपको याद रह जाए, वरना फिर रेजोनेंस समझने में दिक्कत आती है इसकी, क्योंकि यहाँ पे लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं करता है। नाउ नेक्स्ट देखेंगे basicity of pyridine. तो देखो जो pyridine होता है ना वो बेसिक नेचर का होता है। सर आपको कैसे पता लगा कि pyridine बेसिक है? अरे यहाँ पर देखो नाइट्रोजन है ना, इसके ऊपर लोन पेयर है ना, और जो भी लोन पेयर रखता है वो बेसिक होता है। ठीक है, तो देखते हैं, देखो यहाँ पर अब pyridine जो है, जो बेसिक है, जब वो एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो सॉल्ट बनाता है। ये यहाँ पर सॉल्ट बन गया। तो सबसे पहले मैंने क्या करा, pyridine लिया, उसकी reaction कराई एसिड के साथ, और जैसे मैंने reaction कराई इस तरह से क्या हुआ, जो H है वो नाइट्रोजन के पास आ गया और Cl जो है निकल गया। ये आप देख सकते हैं। ठीक है, ये बन गया पायरिडियम क्लोराइड, मतलब सॉल्ट बन गया। यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है कि pyridine जो है बेसिक नेचर का है और जब मैं उसे एसिड के साथ रिएक्ट कराऊंगा तो वो सॉल्ट बना लेता है। और यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल दे दिया, जब मैंने pyridine को एसिड के साथ रिएक्ट कराया तो यहाँ पर ये पायरिडियम क्लोराइड बन गया जो कि सॉल्ट है। ठीक है, अब मैंने आपको बोला कि pyridine बेसिक क्यों है, तो the basicity of pyridine is due to readily availability of lone pair of electron और नाइट्रोजन एटम। यहाँ पर लोन पेयर प्रेजेंट है नाइट्रोजन पे, इसकी वजह से ये है लुईस बेस। ठीक है, इसलिए जो है बेसिक है pyridine. ठीक, अब बात करें कि pyridine और pyrrole में ज़्यादा बेसिक कौन है, क्या pyridine ज़्यादा बेसिक है या फिर pyrrole? तो चलो देख लेते हैं इनकी स्ट्रक्चर, फिर मैं आपको पूरी थ्योरी समझाता हूँ। तो देखो मैंने दोनों का स्ट्रक्चर बना दिया है, अब दोनों को कंपेयर कर लेते हैं कि pyridine और pyrrole में ज़्यादा बेसिक कौन सा है। ओके, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो pyridine है उसमें नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है और अंदर तीन बॉन्ड है। अंदर तीन बॉन्ड होने की वजह से यहाँ पर जो लोन पेयर है वो अंदर नहीं जाएंगे रेजोनेंस में। जबकि आप देख सकते हैं जो pyrrole की स्ट्रक्चर है इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो ही बॉन्ड है, एक ये वाला एक ये वाला, और लोन पेयर भी हैं, और ये लोन पेयर जो है पार्टिसिपेट करेंगे क्योंकि दो बॉन्ड में कोई भी रेजोनेंस नहीं होती, कम से कम तीन बॉन्ड चाहिए अंदर। तो अब ये लोन पेयर जो है पार्टिसिपेट करेंगे तो होगा क्या, इस नाइट्रोजन के पास जब इसके लोन पेयर अंदर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेंगे तो इसके पास लोन पेयर की कमी हो जाएगी, और जिसके पास लोन पेयर की कमी वो बेसिक भी कम, तो यहाँ पर बेसिसिटी कम हो जाएगी। ठीक है, और pyridine में क्या है कि अंदर तीन बॉन्ड है, वो खुद ही रेजोनेंस कर रहे हैं, और नाइट्रोजन के पास लोन पेयर थे और रहेंगे, और जिसके पास लोन पेयर रहेंगे हैं बिल्कुल अवेलेबल अवेलेबल है, तो वो जो है ज़्यादा बेसिक होता है। तो यहाँ पर pyridine जो है ज़्यादा बेसिक है क्योंकि यहाँ पर लोन पेयर जो है अवेलेबल है, जबकि pyrrole में लोन पेयर अवेलेबल नहीं है क्योंकि जो नाइट्रोजन के लोन पेयर है वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ठीक है, इसी वजह से pyridine are more basic than pyrrole. तो ये सारी थ्योरी मैंने ऊपर लिखी हुई है कि pyridine के लोन पेयर जो हैं पार्टिसिपेट नहीं करते रेजोनेंस में, जिसकी वजह से pyridine के पास क्या होता है, जो नाइट्रोजन होता है उसके पास लोन पेयर रहते हैं, क्योंकि रेजोनेंस में तो जा ही नहीं रहे क्योंकि अंदर तीन बॉन्ड है, तो इसके पास नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, जिसकी वजह से ये ज़्यादा बेसिक है एज कंपेयर टू pyrrole, क्योंकि pyrrole में जो नाइट्रोजन है इसके ऊपर जो लोन पेयर है ये रेजोनेंस में जा रहे हैं। तो यहाँ पर कंक्लूजन क्या निकलता है कि जो हमारा pyridine है वो ज़्यादा बेसिक है एज़ कंपेयर टू pyrrole. ठीक है, ऊपर यहाँ पर मैंने सारी थ्योरी लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हैं। अब बात करेंगे इस pyridine मॉलिक्यूल को कंपेयर करते हैं एलिफेटिक अमीन के साथ। एलिफेटिक अमीन क्या होता है, चलो बताता हूँ मैं। pyridine का कंपैरिजन करेंगे अब। ये हमारा pyridine है, ठीक है, और ये है एलिफेटिक अमीन, मतलब आर एन एच टू, यही होता है। अब मैं आर को कुछ भी लिख दूं क्योंकि आर का मतलब एल्काइल ग्रुप होता है, तो ये कार्बन कार्बन लगा दिए मैंने, ठीक है। अब यहाँ पर हम basicity कंपेयर करेंगे। पहले हमने कंपेयर की, हमें पता लगा pyridine की ज़्यादा है, ठीक है। पहले हमने किससे कंपेयर करी थी, देखो यहाँ पर हमने pyridine की कंपेयर करी थी pyrrole से, और तब हमें लगा था कि यहाँ pyridine की जो basicity ज़्यादा है। फिर इसी pyridine को अब हम कंपेयर करेंगे एलिफेटिक अमीन के साथ। तो ध्यान से सुनना, यहाँ का रीज़न बहुत मस्त है। तो देखो यहाँ पर भी नाइट्रोजन है, यहाँ पर भी नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर है और इस नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर है, और दोनों के पास फ्री है, क्योंकि ये वाला नाइट्रोजन का लोन पेयर तो जा ही नहीं रहा रेजोनेंस में, और यहाँ पर रेजोनेंस हो ही नहीं रही, ये फ्री पड़ा है। तो यहाँ पर बेसिक ज़्यादा कौन सा होगा, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, ये जो नाइट्रोजन है ना, ये मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी वाला है, क्योंकि इसका हाइब्रिडाइजेशन है sp2 और इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन है sp3। अगर आपको याद नहीं है कि हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि वो क्लास 11th का टॉपिक है। अभी आप इतना समझ लीजिए कि हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है pyridine का और sp3 होता है एलिफेटिक अमीन का। तो हमने यहाँ पर देखा कि जो pyridine है, ये हमारा जो pyridine है, इसमें जो नाइट्रोजन है इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है sp2, ठीक है। और जो हमारा एलिफेटिक अमीन है, यह है हमारा एलिफेटिक अमीन, और इसमें जो नाइट्रोजन होता है इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3। और बच्चा बच्चा जानता है कि sp2 जो है ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है और sp3 जो है कम इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है। जो नहीं जानता कोई बात नहीं, याद रख लो नॉर्मल कि pyridine का जो नाइट्रोजन है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 है और जो एलिफेटिक अमीन का नाइट्रोजन है उसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। और जब हम पढ़ते हैं तब हमें पता लगता है कि sp2 जो है ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव वाला है और sp3 जो है कम इलेक्ट्रॉन नेगेटिव वाला है, ठीक है। अब हमें बतानी है बेसिक कैरेक्टर, तो ध्यान से सुनना रीज़न। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या होती है सबसे पहले तो ये बताओ।
इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचना, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है, इसकी, इस नाइट्रोजन की ज़्यादा है, मोर है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा और ये जो है कम तरीके से खींचेगा क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। तो इस वाले की ज़्यादा है मतलब ये अच्छे से खींचेगा, तो ये लोन पेयर को खींचने का काम करता है, और इस वाले की कम है मतलब ये लोन पेयर को कम खींचेगा और देने में ज़्यादा भरोसा रखेगा। ये खींचने में कम और देने में ज़्यादा भरोसा रखेगा, तो देने वाला हो गया बेसिक, क्योंकि लोन पेयर दे रहा है तो ये ज़्यादा बेसिक हो गया। बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है, जिसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा उसका बेसिक कैरेक्टर कम, सीधी सी बात। और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज़्यादा किसकी है, इसकी, ठीक है, तो इसका बेसिक कैरेक्टर क्या होगा, कम होगा, और इसका ज़्यादा होगा क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, इसकी वजह से इसका नाइट्रोजन का बेसिक कैरेक्टर जो है ज़्यादा होगा। तो दैट्स वाई मैंने बताया कि जो हमारा pyridine है उससे भी ज़्यादा एलिफेटिक अमीन की जो है बेसिक कैरेक्टर होता है। तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला कंसेप्ट समझ में आ गया आपको, काफ़ी इजी था, मैंने पहले भी लेक्चर्स में बता रखा है, ठीक है। शायद यूनिट थ्री का लास्ट लेक्चर था जब मैंने ये बताया था आपको। चलो, तो हमारा मेन कंक्लूजन क्या निकला, कुछ इस तरह से निकला कि सबसे ज़्यादा तो एलिफेटिक अमीन की basicity होगी, उसके बाद pyridine की होगी, और सबसे आखिरी में होगी pyrrole की, क्योंकि pyrrole में जो नाइट्रोजन है उसके लोन पेयर तो चल जाते हैं, चल जाते हैं तो इसकी सबसे कम बेसिक कैरेक्टर होगी। तो सबसे ज़्यादा होगा हमारा एलिफेटिक अमीन बेसिक, फिर pyridine और फिर pyrrole. अब देखेंगे सिंथेसिस ऑफ pyridine कि pyridine बनता कैसे है। तो देखो pyridine बनाने के लिए सबसे पहली reaction है हैंडजैक pyridine synthesis. ओके, यहाँ पर आपको क्या करना है, कंडेंसेशन करना है दो मोल का बीटा डाई कार्बोनिल कंपाउंड, या फिर आप बोल लो बीटा कीटो एस्टर। किसके साथ कंडेंसेशन करना है, एल्डिहाइड और अमोनिया लेकर, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या करा, दो मोल लिए बीटा डाई कार्बोनिल कंपाउंड के, तो ये रहा बीटा डाई कार्बोनिल कंपाउंड एक मोल, ये रहा उसका दूसरा मोल, ठीक है। तो हमने क्या करा, सबसे पहले दो मोल लिए, एक यार ये रहा और एक ये रहा। साथ में हमने क्या लेना है, एल्डिहाइड लेना है और अमोनिया लेना है, ठीक है। तो एक सेकेंड, ये रहा एल्डिहाइड और ये रहा अमोनिया। तो हमने कंडेंसेशन कराना है दो मोल का, एक मोल ये ले रखा, एक मोल ये ले रखा और एक एल्डिहाइड भी ले रखा, अमोनिया भी ले रखा, मतलब हमारे पास सारे रिएक्टेंट है। जैसे मैं इसकी reaction कराऊंगा तो यहाँ पर कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगी। ये C double O C two H five, ये C double O C two H five, ये दूसरा C double O C two H five, ये C double O C two H five. Okay, और फिर क्या करना है आपको, pyridine की स्ट्रक्चर बना देनी है। तो इस तरह से आपने pyridine की स्ट्रक्चर बना दी या नाइट्रोजन लगा दिया, ठीक है। और बस यहाँ पे क्या करना है, जब ये आप करोगे तो एक दो तीन, तीनों कोने पे C S three C S three attach कर देना है। मतलब कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगी। देखिए आप, मैं आपके सामने बना रहा हूँ, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री, और इधर C double O C two H five, इधर C double O C two H five, अंदर तीन बॉन्ड, इस तरह से स्ट्रक्चर बना दी, ठीक है। यह है डाईहाइड्रोपिरिडीन डेरिवेटिव। क्या बोलेंगे इसको, डाईहाइड्रोपिरिडीन डेरिवेटिव। नाउ नेक्स्ट, ये आगे फर्दर कन्वर्ट किसमें होता है, देखिए यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हाइड्रोजन है और इस हाइड्रोजन को हटाना है क्योंकि यहाँ पे तो लोन पेयर आता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस स्ट्रक्चर में यहाँ से हाइड्रोजन जो है हट चुका है। आप देखिए यहाँ से हाइड्रोजन जो है हट चुका है और यहाँ से एक सी एस थ्री भी गायब है, ओके। पर आपको लगाना है क्योंकि सी एस थ्री रहता है। चलो, तो हमें समझ में आ गया कि सबसे पहले हमने दो मोल लिए बीटा डाइकार्बोनिल कंपाउंड के, एक ये रहा, एक ये रहा, एक एल्डिहाइड लिया और एक अमोनिया लिया। उसके बाद हमने बता दिया कि कैसे स्ट्रक्चर बनेगी। फिर हमने क्या कराया, फर्दर इसको कंटिन्यू करा reaction को, तो यहाँ से हाइड्रोजन हट गया, यहाँ पे सी एस थ्री रहेगा, लगा लेना, ओके। फिर मैंने इसकी reaction कराई K O H, ethanol, calcium oxide, heat. वापस बोलो, K O H, ethanol, calcium oxide और हीट करवा दिया। तो यहाँ पर क्या होगा, ये वाला और ये वाला हट जाएगा, यहाँ सी एस थ्री पहले से ही था, ठीक है। तो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बन जाएगी। काफ़ी सिंपल मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। आपके पास बन चुका है टू फोर सिक्स ट्राई मिथाइल, एक तो सेकंड पोजीशन पे, एक फोर्थ पोजीशन पे, एक सिक्स पोजीशन पे, तीन मिथाइल ग्रुप है, तो two four six tri methyl pyridine, ठीक है। नाउ ये अपन ने देखी हैंडजैक पाथवे, ठीक है, या फिर आप बोल लो Hantzsch pyridine synthesis. Now next है फ्रॉम डाई एल्डर साइक्लो एडिशन। तो देखो यहाँ पे क्या है, Diels Alder cyclo addition of oxazole and dienophile produce pyridine derivative. जब मैं यहाँ पर साइक्लो एडिशन कराऊंगा, एक तो ऑक्साजोल का कराऊंगा, ये रहा, और साथ में डाइइनोफाइल का जब मैं कराऊंगा तो यहाँ से सिर्फ और सिर्फ पानी निकल जाएगा और बन जाएगा हमारा pyridine. और pyridine के साथ लगा हुआ है एक आर वन एक आर टू, जो कि यहाँ पर अटैच था, ठीक है। तभी तो हम बोल रहे हैं pyridine का डेरिवेटिव बनेगा, क्योंकि अगर नॉर्मल pyridine होता तो आर वन आर टू नहीं होते। अब आर वन आर टू अगर अटैच है तो ये pyridine का डेरिवेटिव हुआ। तो काफ़ी सिंपल था, ऑक्साजोल और डाइफिनाइल हमने, डाइइनोफाइल हमने ऐड कर दिया, ओके।
नाउ नेक्स्ट है फ्रॉम एसिटाइलिन। तो एसिटाइलिन तो काफ़ी सिंपल है, C H triple bond C H, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है देखिए C H triple bond C H, साथ में एस सी एन लिखा हुआ है और वापस C H triple bond C H. Okay, जब मैं इसको रेड हॉट ट्यूब से पास कराऊंगा, जब मैं एसिटाइलिन की reaction एस सी एन से कराऊंगा, ठीक है, ये एस सी एन रहा, ये एसिटाइलिन रहा दो मोल, जब मैं इसको रेड हॉट ट्यूब से पास कराऊंगा तो मुझे मिल जाएगा pyridine. काफ़ी सिंपल था। तो देखो हमने सबसे पहले क्या देखा था, हमने देखा था हैंडजेक pyridine synthesis, उसमें हमने कुछ इस तरह से बनाया। उसके बाद डाई एल्डर, इसमें कुछ भी नहीं है, एक ऑक्साजोल लिया और एक डाई इनोफाइल लिया, जिससे हमारा बन गया pyridine का डेरिवेटिव। नाउ नेक्स्ट हमने देखा एसिटाइलिन से, जब मैंने एसिटाइलिन की reaction एस सी एन के साथ कराई, उसको रेड हॉट ट्यूब से पास कराया, pyridine बन गया। नाउ नेक्स्ट है फ्रॉम वन कॉमा फाइव डाइकीटोन, या फिर आप बोल लो डाई कार्बोनिल, क्योंकि कार्बोनिल कंपाउंड क्या होते हैं, एल्डिहाइड और कीटोन ही होते हैं, तो यहाँ पर हम कीटोन बोल रहे हैं या कार्बोनिल, एक ही बात है। तो देखो किस तरह से बनेगा। तो देखो यहाँ पे reaction दे रखी है। सबसे पहले reaction में आपको क्या दे रखा है, one comma five di carbonyl compound, ठीक है, मतलब यहाँ पर वन कोमा फाइव, वन से लेके फाइव तक, one two three four five, R one R two R three R four R five attach है। उसके बाद मैं इसकी reaction कराऊंगा अमोनिया के साथ। तो जैसे ही मैं इसकी reaction अमोनिया के साथ कराऊंगा, यहाँ पर एन एच अटैच हो जाएगा। ओके, फिर मैं क्या कराऊंगा, इसका ऑक्सीडेशन कराऊंगा। तो ऑक्सीडेशन के लिए एच एन ओ थ्री चाहिए, और जैसे ही मैं ये करूँगा यहाँ से हाइड्रोजन हट जाएगा, ये वाला जो हाइड्रोजन है ये हट जाएगा और यहाँ पर लोन पेयर रह जाएगा। ठीक है, ये अपना मेन मकसद था। तो देखो यहाँ पर डबल बॉन्ड का भी खेल है, इस स्ट्रक्चर में कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है। One comma five di carbonyl compound, जब मैंने इसकी reaction कराई एन एच थ्री के साथ, ठीक है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन अटैच हुआ और ये बॉन्ड यहाँ पर है। और जब मैंने इसकी reaction ऑक्सीडेशन करवाई तो देखिए क्या हुआ, हाइड्रोजन हट गया, हाइड्रोजन की जगह लोन पेयर आना है क्योंकि हमें पता है pyridine बनने वाला है, और अंदर तीन बॉन्ड आने हैं क्योंकि हमें पता है pyridine में तीन बॉन्ड होते हैं, और ये जैसा का जैसा R one R two R three R four R five. ठीक है, तो काफ़ी ईजी है ये भी। फ्रॉम वन कोमा फाइव डाइकीटोन, कुछ भी नहीं किया, अमोनिया जोड़ा फिर उसका ऑक्सीडेशन कर दिया। पहले हमने क्या करा, अमोनिया जोड़ा फिर ऑक्सीडेशन कर दिया। ठीक है, नाउ नेक्स्ट है गुरेस्की pyridine synthesis. ठीक है, तो ये कैसे बनता है ध्यान से देखो यहाँ पर। तो देखो इस reaction में भी क्या होगा, pyridine का डेरिवेटिव बनेगा। जब मैं कंडेंसेशन कराऊंगा, कंडेंसेशन किस किस के बीच में, एसिटो एसिटिक के बीच में और साइनो एसिटिक अमाइड के बीच में। तो एसिटो एसिटिक एस्टर और साइनो एसिड अमाइड, इन दोनों का जब मैं कंडेंसेशन कराऊंगा, ठीक है, ये तो रहा एस्टर और यह रहा साइनो एसिड अमाइड। तो जब मैं एसिटो एसिटिक एस्टर और साइनो एसिटामाइड का कंडेंसेशन कराऊंगा in the presence of K O H methanol reflux, okay,
तो when we condensation, when we doing condensation between acetoacetic ester and cyanoacetamide in the presence of K O N H, K O H and methanol, then यहाँ पर क्या होगा देखिए, साइक्लो एडिशन हो जाएगा। ये जो है और ये है, दोनों ऐड हो जाएगी, कुछ इस तरह से बनेगी। यहाँ पर हाइड्रोजन रहेगा क्योंकि इसको हटाना हमें ज़रूरी है रिएक्शन में। ओके, एक डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर रहेगा, एक सी एन जो है, ये सी एन और ये डबल बॉन्ड ओ आ गया लाइन से, ठीक है। और ये जो सी एस थ्री और ये C double O C two H five है, ये भी यहाँ पर लाइन से आ गया। तो काफ़ी सिंपल है, जो है उसे ही एड ऑन किया है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ से मेरे को हाइड्रोजन हटाना है क्योंकि आपको पता है हाइड्रोजन हटेगा तभी यहाँ पे लोन पेयर आएगा, तभी ये pyridine कहलाएगा, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम है, C S three, C S three का सी एस थ्री, साइनाइड का साइनाइड, सी डबल ओ एच का C double O C two H five, ठीक है। बस यहाँ पे क्या चेंज हुआ, ये डबल बॉन्ड ओ था ना, इसका बॉन्ड टूटा और जैसे ही बॉन्ड टूटेगा यहाँ पर हाइड्रोजन आ जाएगा, सो सिंपल, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ में दो चेंज है, एक तो हाइड्रोजन जाना तो नेसेसरी है, उसके हाइड्रोजन जाएगा तभी लोन पेयर आएगा, और ये डबल बॉन्ड ओ टूट के ओ एच हो जाएगा सिंपल, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक। काफ़ी सिंपल है, एक बार आप लिख के देखेंगे ना आपको हो जाएगा। बस आपको ये लिखने में ध्यान से लिखना है क्योंकि ये थोड़े अजीब से हैं स्ट्रक्चर्स, बाकी तो ईजी है। ये आप बना लोगे, डबल बॉन्ड तोड़ के ओ एच लगा लोगे और यहाँ से एच भगा दोगे और लोन पेयर लगा दोगे, सिंपल सा है। तो ये बनाया हमने गुरेस की pyridine synthesis से। ओके, नाउ ये हमने सिंथेसिस देखी, देखो ये वाली देखी गुरेस की, उससे पहले वन कोमा फाइव डाइकीटोन एसिटाइलिन और एस सी एन से बनाया, डाई एल्डर का साइक्लो एडिशन कराया, और हमने देखा था फर्स्ट हैंडसेक। ये सारी आपको लिख लिख कर देखनी है, जितनी प्रैक्टिस आप करोगे उतनी जल्दी आपका एग्जाम में हाथ चलेगा, ठीक है। अब देखेंगे रिएक्शन ऑफ pyridine. तो देखो ये वाली रिएक्शन तो हमने सबसे पहले ही देख ली थी कि जब हम pyridine की रिएक्शन कराएंगे एच सी एल के साथ तो वो क्या बनाएगा, एक सोल्ट बनाएगा, ठीक है। तो एच सी एल में क्या होता है, H प्लस और सी एल माइनस। तो क्या मैं H प्लस की रिएक्शन हो रही है तो क्या मैं इसे प्रोटोनेशन बोल सकता हूँ? क्योंकि प्रोटोनेशन का मतलब क्या हो गया, H प्लस ऐड होना, और यहाँ पर वही तो हो रहा है। देखो नाइट्रोजन के पास कौन जा रहा है, H जा रहा है, तो यहाँ पर प्रोटोनेशन भी हम इसे बोलते हैं, ठीक है। ये वाली रिएक्शन मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि pyridine जो है अगर एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो सोल्ट बनाता है। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। नेक्स्ट है क्वाटर्नाइजेशन या फिर आप बोल लो एन अल्काइलेशन। तो देखो कितनी सिंपल रिएक्शन है, नाम से ही पता लग रहा है एन अल्काइलेशन मतलब एन पे अल्काइल ग्रुप अटैच करना है, और अल्काइल ग्रुप क्या होता है, सी एस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमें नाइट्रोजन पे C S three group attach करना है, तो सी एस थ्री आई से रिएक्शन कराऊंगा। अब यहाँ से जो सी एस थ्री है वो नाइट्रोजन से अटैच हो जाएगा कुछ इस तरह से, क्योंकि हमें कराना है एन पे अल्काइलेशन मतलब अल्काइल ग्रुप अटैच करना है, तो हमने कर दिया, और जो आई माइनस है वो निकल जाएगा इस तरह से, ठीक है।
थर्ड है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन reaction, जिसमें हम देखेंगे नाइट्रेशन। तो देखिए काफ़ी सिंपल है, नाइट्रेशन में आप सभी जानते हैं एन ओ टू जनरेट होता है और यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पे अटैच हो जाएगा, ठीक है, in the presence of H N O three और H two S O four. Next है सल्फोनेशन। सल्फोनेशन में S O three H generate होता है, ये यहाँ पर अटैच कर दिया सेम पोजीशन पे जहाँ पे एन ओ टू अटैच किया था, ओके। और सल्फोनेशन कराने के लिए आप सभी जानते हैं एक तो एच टू एस ओ फोर, एक ओलियम। ओलियम का फॉर्मूला होता है H two S two O seven, याद रखना हो तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट है हेलोजिनेशन। हेलोजन ऐड कराना है, मैं क्लोरीन ले लेता हूँ क्योंकि हेलोजन में सब आते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। मैंने क्लोरीन ले लिया और क्लोरीन में मैंने सेम ऐड कर दिया, कुछ भी नहीं है, ठीक है। Now next is nucleophilic substitution reaction. यहाँ पर क्या होगा देखो, सीधी सी बात है, यहाँ पर ये मैंने लिया pyridine. जब मैं इस pyridine की reaction कराऊंगा एन ए एन एस टू और लिक्विड अमोनिया के साथ, के ओ एच के साथ, एन ब्यूटाइल लिथियम के साथ, तो तीनों केस में क्या होगा, जब मैं एन एस टू के साथ कराऊंगा तो इस पोजीशन पे आएगा, जब मैं के ओ एच के साथ कराऊंगा तो के ओ एच किस में टूटता है, के प्लस ओ एच माइनस, तो ये ओ एच भी यहाँ आके अटैच होगा, ठीक है, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल reaction है, न्यूक्लियोफाइल मतलब चार्ज वाले, नेगेटिव चार्ज वाले। और इसमें देखिए थर्ड वाले में एन ब्यूटाइल लिथियम से reaction हो रही है, तो जो लिथियम है वो यहाँ पर अटैच हो गया। तो न्यूक्लियोफिलिक वाले में सेम कंसेप्ट है, एक ही जगह अटैच करना है, जैसे एन एन एस टू है तो यहाँ पर N S two, K O H है तो यहाँ पर O H, N butyl lithium है तो यहाँ पर लिथियम, ठीक है, ये न्यूक्लियोफिलिक वाले में है। और अगर मैं बात करूँ हेलोजिनेशन, सल्फोनेशन, नाइट्रेशन, तो इस पोजीशन पे, ठीक है, तो यहाँ पर देखो सब में इस पोजीशन पे है। और अगर मैं बात करूँ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की, तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में इस पोजीशन पे, ये वाली, ठीक है। नाउ नेक्स्ट आपका है रिडक्शन pyridine का। तो रिडक्शन में बॉन्ड हटाने हैं, ठीक है। तो जब मैं रिडक्शन कराऊंगा हाइड्रोजन पैलेडियम की प्रेजेंस में, तो सारे बॉन्ड हट जाएंगे, यहाँ पर एक भी बॉन्ड नहीं है, ठीक है, हाइड्रोजन अटैच हो जाएगा, ये भी ध्यान रखना, ठीक। नाउ नेक्स्ट है सोडियम इन लिक्विड अमोनिया, जिसको हम कहते हैं बर्च रिडक्शन। और ये रिडक्शन जो है क्लास इलेवेंथ में पढ़ा भी होगा आपने, काफ़ी इजी है। जब मैं pyridine का रिडक्शन कराऊंगा in the presence of sodium liquid ammonia, उसे ही हम कहते हैं बर्च रिडक्शन। तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरह से स्ट्रक्चर बनती है, दोनों साइड डबल बॉन्ड होता है और नीचे जो नाइट्रोजन होता है इसके साथ हाइड्रोजन आ जाता है, ठीक है। जो रिडक्शन होता है ना, उसमें यहाँ पर नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन आएगा, देखिए तो इस तरह से आपको पहले ही ध्यान रखना है कि हाइड्रोजन तो ऐड करना है, ठीक है। तो मैंने हाइड्रोजन पैलेडियम की प्रेजेंस में कराई तो एक भी बॉन्ड नहीं रहा, हाइड्रोजन ऐड हो गया, ठीक है। फिर मैंने सोडियम इन लिक्विड अमोनिया के साथ कराई तो इसको मैंने बर्थ रिडक्शन बोला, दोनों तरफ बॉन्ड रह गए, एक बॉन्ड गायब हो गया अंदर से और हाइड्रोजन ऐड हो गया। अब मैं इसकी reaction L I A L H four के साथ कराऊंगा तो यहाँ पर क्या होगा, एक बॉन्ड तो यहाँ रहेगा, एक बॉन्ड यहाँ रहेगा और यहाँ पे हाइड्रोजन आ जाएगा। तो तीनों बॉन्ड गायब हो गए तो हाइड्रोजन पैलेडियम, दोनों बॉन्ड आमने सामने हुए तो बर्थ रिडक्शन, और एक बॉन्ड यहाँ एक बॉन्ड यहाँ हुआ कुछ इस तरह से इस वाले केस में, तो क्या होगा L I A L H four के साथ। काफ़ी ईजी है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट ऑक्सीडेशन। तो पहले ही तो ये ऑक्सीडाइज है, अब इसका अगर मैं ऑक्सीडेशन कराऊँ एच टू ओ टू से, C S three C double O S से सिक्सटी फाइव डिग्री पे, तो जब मैं pyridine का ऑक्सीडेशन कराऊंगा तो यहाँ पर क्या होगा, एन ऑक्सीडेशन होगा, मतलब नाइट्रोजन के ऊपर ओ आके अटैच हो जाएगा कुछ इस तरह से। ओके, नाउ नेक्स्ट इसके मेडिसिनल यूजेस, pyridine के मेडिसिनल यूजेस। तो देखो मेडिसिनल यूज़ यहाँ पे मैंने बहुत सारे लिखे हुए हैं, कुछ डेरिवेटिव्स भी बनाए हुए हैं जैसे आइसोनियाजिड, एथियोनामाइड, पिरिडॉक्सिन। ओके, तो जो आइसोनियाजिड है is use with other medication to treat active tuberculosis infection. जो ट्यूबरक्लोसिस का एक्टिव इन्फेक्शन होता है तो उसमें हम क्या करते हैं, आइसोनियाजिड भी देते हैं अदर मेडिकेशन के साथ। तो कुछ मेडिकेशन जो चल रही है उसके साथ हम आइसोनियाजिड भी देते हैं ताकि जो पेशेंट में ट्यूबरक्लोसिस है एक्टिव वो सही हो जाए। ओके, और भी यूजेस हैं जैसे इथियोनामाइड मैंने आपको बताया, तो इथियोनामाइड का क्या यूज़ है, देखो इथियोनामाइड का यूज़ है use with other medication to treat TB infection, ये भी टीबी इन्फेक्शन को सही करने के काम आता है, ठीक है। नाउ जो पिरिडॉक्सिन है उसको हम बोलेंगे vitamin B six, is use to maintain the health of nerve, skin and red blood cell. हमारी स्किन की, हमारी नर्व की और हमारी रेड ब्लड सेल की हेल्थ को मेंटेन करके रखता है पिरिडॉक्सिन, या फिर आप बोल लो पायरिडॉक्सिन, जिसको हम कहते हैं विटामिन बी सिक्स। तो ये सारे ही डेरिवेटिव है, देखो आइसोनियाजिड, एथियोनामाइड, पायरिडॉक्सिन, या आइसोनियाजिड और एथियोनामाइड तो हम मेडिकेशन के साथ देते हैं ताकि ट्यूबरक्लोसिस सही हो जाए, और पायरिडॉक्सिन जो कि विटामिन बी सिक्स है ये हमारी स्किन की, नर्व की और आरबीसी की हेल्थ को मेंटेन रखता है, ठीक है। It has been use to prevent treat to certain nerve disorder cause by certain medication. किसी मेडिकेशन से अगर हमें नर्व डिसऑर्डर हो जाए तो उसे भी ट्रीट कर देगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है मेडिसिनल यूजेस से रिलेटेड, आपको जो भी याद रहती है वो आप याद रख सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट लेक्चर से अपन स्टार्ट करेंगे क्विनोलिन। तो आज का लेक्चर था pyridine के ऊपर, पिरिमिडिन। ओके, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। हमने देखा आज इस लेक्चर में pyridine होता क्या है, pyridine की स्ट्रक्चर क्या है, pyridine में रेजोनेंस कैसे होता है, pyridine बेसिक क्यों होता है, pyridine की method of preparation, chemical reaction, medicinal uses, derivative, सब कुछ देखा ए टू जेड pyridine का। ठीक है, अगर आपको किसी और टॉपिक में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर किसी का भाई बंधु class 10th में है, इलेवन ट्वेल्थ में नीट की प्रिपरेशन कर रहा है, तो ये चैनल जो है class 10th की साइंस, इलेवन ट्वेल्थ की बायोकेमिस्ट्री के लिए भी है, और मैंने यहाँ पर नीट के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ भी करा रखी है। तो अगर किसी का भाई बंधु है, कज़न, रिलेटिव वगैरह, तो ज़रूर चैनल सजेस्ट करना। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा, कमेंट करके बता सकते हो अगर आया है तो। Have a nice day, thank you.